यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ की घायलों को अस्पताल में भरती करवाया जा रहा है पंधरा बच्चे गंभी रूप से घायल हो गए है और कही न कही मासूमों के जिन्दगी के साथ खिलवार यहां पर किया जा रहा है इस तरह के हाथ से बार-बार सामने आ रहे हैं खबरे अभी तक exclusive तस्वीरे आपको दिखा रहा है टेवी स्किन्स पर आप देख सकते हैं की घायल जो है उन्हें अस्पताल में भरती करवाया जा रहा है साथी इस तरह का कुशी नगर में भी पहले फ्रेन के साथ जो स्कूली वैन टकरा गई उसमें भी 11 लोगों की 11 बच्चों की मौत हो गई जिसके बाद अब एक बार और ऐसा हाथसा सामने आया है तो लगातार इस तरह के हाथसे बच्चों की स्कूली वैन के साथ सामने आ रहे हैं यहाँ पर तेज रफतार का कहर देखने को मिला कहिना कही प्रशासन भी लापरवा है और लापरवा ही यहाँ पर स्कूली वैन के जो चालक है उनकी भी नजर आ रही है क्योंकि तेज रफतार का कहर यहाँ पर देखने को मिला तेज रफतार टैंपो ने स्कूली वैन को टकर मार दी जिसके चुलते अब 15 बच्चे गंभी रूप से घाल हो गए है और घालो को अस्पताल में भरती करवाया गया है तो तस्वीरे आप देख सकते हैं टीवी स्किन्स पर घालो को अस्पताल में भरती करवाया जा रहा है साथी मासूमों की जिन्दगी के साथ कहीं न कहीं खिलवाड हो रहा है क्योंकि इस तरह के लगतार हाथ से सामने आते रहे हैं पहले भी हिमाचल के नूरपूर में इस तरह का हाथसा सामने आया था जहां पर 23 स्कूली बच्चों ने अपनी जान गवादी थी अभी आज ही कुशी नगर में भी 11 स्कूली बच्चों ने अपनी जान गवादी और अब एक बार फिर से ऐसा हाथसा सामने आया है जिसमें 15 बच्चे गंभी रूप से घाल है तो कहीं न कहीं मासूमों की जिंदगी के साथ खिलवार किया जा रहा है उनकी इसमें कोई गलती नहीं है लेकिन फिर भी जो लापरवाही है उसकी सजा कहीं न कहीं बच्चों को मिल रही है तो एक तेज रफ्तार टैंपो ने यहाँ पर स्कूली वैंग को टकर मार दी जिसके चलते 15 बच्चे गंभी रूप से घाल हो गए है दिल्ली का यह हाथसा है जो आपको बता रहे हैं साथी से पहले कुशी नगर से भी इस तरह का हाथसा सामने आया जहाँ पर मासूमों की मौत हो गई 11 मासूमों ने अपनी जान गवा दी तो अब एक बार फिर से यहाँ पर यही दिल्ली से इस तरह का हाथसा सामने आया है जहाँ पर एक तेज रफ्तार टैंपो ने स्कूल वैंग को टक कर मारी है झाल